हेलो दोस्तों, नमस्कार। बात करेंगे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर के फर्स्ट एडिटोरियल की। टाइटल है अ strategic bulwark. यहाँ पे स्ट्रेटेजिक शब्द है वो एडजेक्टिव है, बुलवाक है वो नाउन है। प्रश्न ये है कि फाइंड आउट कैसे करते हैं। तो यहाँ पे जो आपको आर्टिकल दे रखा है उसकी पोजीशन से आप पता लगा सकते हैं कि आगे दिया गया शब्द क्या है। तो देखिए आर्टिकल के बाद में यहाँ पे दो शब्द दे रखे हैं आपको, एक स्ट्रेटेजिक एक बुलवाक है। तो जब डिटर्मिनर के बाद में दो शब्द दे रखे हों तो जो पहला शब्द होता है वो एडजेक्टिव होता है, दूसरा है वो नाउन होता है। ऐसे आप निकाल सकते हैं, ठीक है। बुलवाक का मतलब क्या है? बुलवाक का मतलब होता है डिफेंस या फिर प्रोटेक्शन, मतलब सुरक्षा जो शब्द होता है हिंदी में उसके लिए इस शब्द का प्रयोग करते हैं। स्ट्रेटेजिक का मतलब रणनीतिक, तो रणनीतिक सुरक्षा, ठीक। अब जो ये रेड कलर में है वो सारे सब्जेक्ट्स हैं, इसके पीछे कौन-कौन सी वर्ब्स हैं उसके डिस्कशन हम करेंगे, Translation करेंगे। जो ब्लू कलर में दिख रहा है वो सारे वर्ड्स, नए वर्ड्स, जो डिफिकल्ट वर्ड्स हैं इस एडिटोरियल के, उनको हम डिस्कस करेंगे। The third India Central Asia dialogue, तीसरी बार ये बातचीत हो रही है किस किस की, भारत और सेंट्रल एशिया की, ठीक है। कन्वीन्ड, अब ये कन्वीन किसके द्वारा की गई? <clears throat> Convene होता क्या है? कन्वीन का मतलब कॉल करना है, कन्वीन का मतलब है कॉल करना, गैदर करना या मीटिंग के लिए इकट्ठा होना, ठीक है, ब्रिंग टुगेदर। मीटिंग के लिए इकट्ठा होने को भी हम क्या कहते हैं, कन्वीन। तो ये मीटिंग के लिए एकत्रित किया किसने? ये विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किया। कब की बात है? संडे की। तो ये जो डायलॉग है इज, ये is verb आ गई इसकी, ठीक है। वन इन अ सीरीज, ये उस श्रृंखला में एक है। कौन सी श्रृंखला चल रही है? श्रृंखला है टाइमली कनेक्शंस की, मतलब समय पर यहाँ पे कनेक्शन बैठाए जा रहे हैं, एक उपयुक्त समयानुसार यहाँ पे रिलेशन बनाए जा रहे हैं टू the reason, किसके साथ? इस क्षेत्र के साथ। क्षेत्र कौन सा है? सेंट्रल एशिया। किसके द्वारा? भारत के द्वारा, न्यू दिल्ली के द्वारा, this year, इस वर्ष। ये प्रेरित किससे है? तो स्पर्ड, स्पर का मतलब यहाँ पे आप लिखेंगे कॉज्ड, मतलब किसके कारण है ये प्रेरित, पुश्ड, एनकरेज्ड। तो जिस फॉर्म में ये है उसी फॉर्म में मैं लिख रहा हूं इसको, है ना, प्रेरित करना। तो ये किसके द्वारा प्रेरित है? In some measure by events in Afghanistan. तो ये कुछ मामलों में कहें, मेजर का मतलब एक्सटेंट कह दीजिए, कुछ हद तक कहें, ये प्रेरित है अफगानिस्तान में जो घटनाएं घटी हैं उससे, ठीक। तो सेंट्रल एशिया डायलॉग जो है, <clears throat> Bharat का डायलॉग जो है, भारत की बातचीत है सेंट्रल एशिया के साथ, इसकी वर्ब is है।
दो वर्ड हमने सीखे हैं, बुलवाक का मतलब डिफेंस या प्रोटेक्शन है, कन्वीन का ये मतलब है, स्पर का ये मतलब है। तीन शब्द सीख लिए, ठीक है। <clears throat> तो भारत और सेंट्रल एशिया का जो बीच बातचीत है, ये डायलॉग या फिर ये जो मीटिंग है, ये किसके द्वारा बुलाई गई? एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, विदेश मंत्री को बोलते हैं एस जयशंकर जो वर्तमान में हैं, उनके द्वारा। संडे की बात है तो जब आप पर्टिकुलर किसी डे की बात करते हो तो उनका प्रयोग करते हैं, उस डे से लेकर आज तक की बात करते हो तो सिंस लगाते हैं। ये एक उस सीरीज में एक है, सीरीज एक ऐसी नाउन है जो सिंगुलर और प्लूरल दोनों में सेम रहेगी। आप चाहें सीरीज एक लिखें या एक से अधिक लिखें, सीरीज ही लिखा जाएगा। किस सीरीज में? टाइमली कनेक्शंस के जो सीरीज चल रही है, कनेक्शंस नाउन है, टाइमली यहाँ पे एडजेक्टिव है। एल वाई एंडिंग वर्ड्स हमेशा एडवर्ब होते हैं, ऐसा नहीं है, तो ये यहाँ पे एडजेक्टिव है। तो ये भारत के द्वारा उस क्षेत्र से कनेक्शन स्थापित करने की जो कोशिश है सेंट्रल एशिया के साथ में, उन सी, उस सीरीज में एक ये घटना है, ये जो एस जयशंकर ने मीटिंग बुलाई है वो है इस साल। और ये प्रेरित किससे है? ये कुछ हद तक प्रेरित है अफगानिस्तान में जो इवेंट्स हुए हैं उससे। आगे देखिए <clears throat> द डायलॉग, अब ये द क्यों लग गया? क्योंकि पता लग गया हमें कौन सी बातचीत की बात है, भारत और सेंट्रल एशिया के बीच डायलॉग है उसकी बात है। हैज बीन हेल्ड, इस डायलॉग को हेल्ड किया गया, होल्ड किया गया अ मंथ बिफोर, एक महीने पहले, ठीक है। आ, एक महीना कौन सा गिन रहे हैं? Leaders of all five Central Asian republics, जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं, पांच देश हैं, उन पांचों देशों के जो नेता हैं, कम टू न्यू दिल्ली, ये भारत आए किस रूप में? मतलब चीफ गेस्ट, ये चीफ गेस्ट के रूप में भारत आए उससे पहले किसके लिए आएंगे? रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस के लिए, 26 जनवरी से पहले, 26 जनवरी का तो सेलिब्रेशन होगा उसके लिए। एंड ए मंथ आफ्टर, और एक महीने बाद, किसके एक महीने बाद? कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जिनका नाम है, इनकी जो रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग, क्षेत्रीय सुरक्षा बातचीत इनकी हुई किसके साथ में? अपने सी ए आर काउंटर पार्ट्स, जो ये सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं उनके जो, अ, रीजनल सिक्योरिटी, मतलब जो इस नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर होंगे उनके साथ, ठीक है। काउंटर पार्ट का मतलब ये होता है कि जिस पोजीशन पर आप हैं उसी पोजीशन पर किसी दूसरी जगह पे कोई दूसरा व्यक्ति है, वो आपका काउंटर पार्ट है। तो सी ए आर के जो, अ, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं उनके साथ किसके लिए? अफगानिस्तान की स्थिति को डिस्कस करने के लिए। एक बार फिर समझ लीजिए, डायलॉग हैज बीन हेल्ड, ये डायलॉग की वर्ब हैज बीन हेल्ड है, हेल्ड है वो थर्ड फॉर्म है, इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है होल्ड, सेकंड फॉर्म होती है हेल्ड, थर्ड फॉर्म होती है हेल्ड। तो डायलॉग को होल्ड किया गया, ये बातचीत जो है उसको आयोजित किया गया एक महीने पहले। किससे एक महीने पहले? कि इन पांच जो सी ए आर्स हैं, पांच जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं, उनके लीडर्स भारत आएँगे, न्यू दिल्ली मतलब राजधानी है भारत की बात है, भारत आएँगे, चीफ गेस्ट के रूप में आएँगे, रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस वाले दिन आएँगे, 26 जनवरी को आएँगे, उससे एक महीने पहले, ठीक है। तो उससे एक महीने पहले इस मीटिंग को आयोजित किया गया और एक महीने बाद आयोजित किया गया किससे के, एक महीने पहले क्या हुआ था, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो है अजीत डोभाल, उनकी रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग हुई थी, उनकी बातचीत हुई थी अपने काउंटर पार्ट्स के साथ में अफगानिस्तान के मुद्दे को डिस्कस करने के लिए। उसके एक महीने के बाद ये मीटिंग आयोजित की गई, ठीक है। <clears throat> अच्छा जी, तो द डायलॉग की वर्ब तो हैज बीन हेल्ड हो गया, लीडर्स है उसकी वर्ब है वो कम है, और बाकी कुछ इसमें खास देखने वाला नहीं था। आगे देखेंगे, among the issues discussed on Sunday, तो वो मुद्दे जो कि डिस्कस किए गए संडे को, उन मुद्दों में कुछ मुद्दे कौन-कौन से थे, तो ये वर लग रहा है इन सारे मुद्दों के लिए। एक मुद्दा था extending immediate humanitarian aid, aid का मतलब सहायता होता है, ह्यूमैनिटेरियन मतलब मानवीय, ह्यूमैन, कंपैशनेट, ऑल्ट्रुइस्टिक, ऐसा कुछ मतलब जो मानव के कल्याण के लिए किया जाए वो सारे क्या है, ह्यूमैनिटेरियन है, एडजेक्टिव है ये। इमीडिएट मतलब तुरंत, एक्सटेंड का मतलब देना है, ठीक है। तो ये मुद्दे कौन-कौन से थे, एक मुद्दा तो ये था कि भाई तुरंत मानवीय सहायता पहुंचाई जाए अफगानिस्तान। दूसरा क्या है, इंक्रीजिंग ट्रेड, ट्रेड को बढ़ाया जाए, व्यापार को बढ़ाया जाए। तीसरा क्या है, इंप्रूविंग कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी को सुधारा जाए, इंप्रूव किया जाए। लेट मी रिपीट, कहना चाह रहा है कि जो मुद्दे डिस्कस किए गए, इश्यूज यहाँ पे नाउन है, ये इसका पोस्ट पोस्ट एडजेक्टिव है। कौन से मुद्दे जो डिस्कस किए गए संडे को, उन मुद्दों में कौन-कौन से थे। एक मुद्दा ये था एक्सटेंड करना इमीडिएट ह्यूमैनिटेरियन एड, मतलब तुरंत मानवीय सहायता पहुंचाना अफगानिस्तान। दूसरा मुद्दा ये था इंक्रीजिंग ट्रेड, और तीसरा मुद्दा था इंप्रूविंग कनेक्टिविटी। तो तीन जेरेंड से जोड़ रखा है ये, तीन जेरेंड है, इस कारण से वर आ रहा है। अगर एक ही जेरेंड होती तो यहाँ पे सिंगुलर वॉज का प्रयोग हम करते हैं, ठीक है। <clears throat> आगे देखिए, इट इज सिग्निफिकेंट, ये महत्वपूर्ण है। सिग्निफिकेंट मतलब बड़ी बात है, इंपॉर्टेंट है, वाइटल है। दैट कंजंक्शन है कि the C A R foreign ministers की जो ये सेंट्रल एशियन रीजन जो है रिपब्लिक है, उसके जो विदेश मंत्री हैं, चोज टू कम, चूज की सेकंड फॉर्म चोज है। इन्होंने क्या चुनाव किया, इन्होंने चुनाव किया कि ये भारत आए, ये भारत आए, है ना, इन्होंने चुना है कि भारत आएँगे। ये एन इंडिकेटर, ये एक संकेत है किस चीज का, that India's outreach to Central Asia. संकेत इस बात का है कि भारत यहाँ पे सेंट्रल एशिया की तरफ मूव कर रहा है। आउटरीच का मतलब होता है अपनी, आ, जो भी आपकी रीच है उसको बढ़ाना, एक्सटेंड करना, या फिर कहें कि आप उस क्षेत्र तक जाना चाहते हो जहाँ तक आप नहीं पहुँचे हो, वहाँ पर आप हेल्प करना चाहते हो, एक्सटेंड करना चाहते हो हेल्प को, उसे आउटरीच कहा जाता है। तो भारत की जो आउटरीच है सेंट्रल एशिया तक, अब सेंट्रल एशिया थोड़ा सा बताया, देखो ये सेंट्रल एशिया वो क्षेत्र है जिसकी उपेक्षा की गई है, नेग्लेक्ट किया गया है। नेग्लेक्ट का मतलब इग्नोर करना। इसकी उपेक्षा की गई किसके द्वारा? साउथ ब्लॉक के द्वारा। जहां जहां साउथ ब्लॉक नाम आए वहां वहां समझिए कि पीएमओ की बात है, प्राइम मिनिस्टर का जो ऑफिस है उसकी बात है, डिफेंस मिनिस्ट्री की बात है, और ये जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री है, विदेश मंत्रालय है, उसकी बात है। तो रक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और आपका जो पीएमओ है ये साउथ ब्लॉक का हिस्सा है। जहां नॉर्थ ब्लॉक की बात आती है वहां वित्त मंत्रालय है, वहां पे गृह मंत्रालय है। ठीक है, साउथ ब्लॉक का मतलब ये है। <clears throat> तो ये एक ऐसा क्षेत्र रहा है सेंट्रल एशिया जिसकी उपेक्षा की गई है कई दशकों से, सेवरल डिकेड्स से, है ना, साउथ ब्लॉक के द्वारा। अब ये जो आउटरीच है भारत की इज बीइंग रेसिप्रोकेटेड। रेसिप्रोकेट का मतलब है जैसा आप करोगे वैसा ही कोई दूसरा करेगा तो वो रेसिप्रोकेट है। जैसी फीलिंग आपकी है वैसी फीलिंग दूसरे की है तो वो रेसिप्रोकेट है। तो ये रेसिप्रोकेट किया जा रहा है, मतलब भारत भी सेंट्रल एशिया की तरफ मूव कर रहा है तो सेंट्रल एशिया के जो लीडर्स हैं वो भारत आने के लिए तत्पर हैं, ये कहना चाहता है। एक बार फिर समझिए, इट इज सिग्निफिकेंट, इट की वर्ब है वो इज है, सिग्निफिकेंट यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट है, एडजेक्टिव है, दैट कंजंक्शन है। तो ये महत्वपूर्ण है कि जो सी ए आर फॉरेन मिनिस्टर्स हैं इन्होंने क्या चुनाव किया है, इन्होंने चूज किया है कि वो दिल्ली आएंगे। ठीक है, ये एक संकेत है किस चीज़ का, संकेत इस चीज़ का है कि भारत के जो आउटरीच है सेंट्रल एशिया में, कि भारत चाह रहा है कि अब हेल्प की जाए सेंट्रल एशियाई क्षेत्र की, वहां से कनेक्टिविटी स्थापित की जाए। इस आउटरीच को, ये इसकी वर्ब है, इज बीइंग रेसिप्रोकेटेड, ये वैसे ही मतलब जैसा भारत कर रहा है कोशिश कि भारत वहां तक पहुंच रहा है तो वहां के लीडर्स इंडिया तक पहुंच रहे हैं, ये रेसिप्रोकेट किया जा रहा है। पैसिव का स्ट्रक्चर है, बीइंग के साथ थर्ड फॉर्म। बीच में सेंट्रल एशिया के बारे में बताया, ये एक ऐसा क्षेत्र है जो नेग्लेक्ट किया गया है काफी दिनों से, काफी दशकों से, किसके द्वारा? साउथ ब्लॉक के द्वारा। द जॉइंट स्टेटमेंट, संयुक्त जो वक्तव्य दिया गया, जॉइंट स्टेटमेंट दिया गया, क्या स्टेटमेंट था? That they share a broad regional consensus. Consensus जो शब्द है इसका मतलब होता है अग्रीमेंट, इसका मतलब होता है असेंट, इसका मतलब होता है कंकर्ड, या फिर इसे कहेंगे आप यूनानिमिटी। तो ये इसके सिनोनिम्स हैं, सहमति को बोलते हैं। तो कह रहा है कि भाई जॉइंट स्टेटमेंट, कौन सा जॉइंट स्टेटमेंट कि वो शेयर करते हैं, वो साझा करते हैं, क्या दे की वर्ब शेयर है। ब्रॉड रीजनल कॉन्सेंसस, एक बड़े स्तर का क्षेत्रीय सहमति, किस चीज को लेकर? अफगानिस्तान को लेकर। तो ये जो स्टेटमेंट है इज एप्ट, ये इज इसकी वर्ब है। एप्ट का मतलब क्या है वो लिख लो। एप्ट का मतलब है अप्रोप्रिएट, ठीक, एप्ट का मतलब है फिटिंग या बी फिटिंग, कहने का मतलब उपयुक्त। तो ये जो चीज़ है बिल्कुल उपयुक्त है। गिवन that, क्या देखते हुए, गिवन और गिवन that में डिफरेंस ये होता है कि गिवन जो होता है वो प्रेपोजिशन होता है, उसके ठीक बाद में आपको ऑब्जेक्ट लगाना होता है। गिवन that है वो कंजंक्शन है, इसका मतलब है ये कंसीडर करते हुए, क्या कंसीडर करते हुए, लाइक इंडिया, कि भारत की तरह, लाइक यहाँ प्रेपोजिशन है, लाइक का ऑब्जेक्ट है वो इंडिया है, भारत की तरह all the Central Asian neighbours, सारे के सारे जो सेंट्रल एशिया के जो पड़ोसी देश हैं अफगानिस्तान के, वरी, ये चिंता करते हैं किसकी, about the threat of terrorism, जो खतरा है, थ्रेट का मतलब खतरा, थ्रेट यहाँ पे नाउन है, द के बाद दे रखा है, खतरा किसका, टेररिज्म का, आतंकवाद का। रेडिकलाइजेशन का मतलब एक्सट्रीमिज्म का, एक्सट्रीमिज्म और रेडिकलाइजेशन एक ही बात है, अतिवाद जिसको बोलते हैं। नारकोटिक्स का मतलब नशीले पदार्थों को बोलते हैं, जो इलीगल ड्रग्स होते हैं, जैसे कोकीन है, अफीम है, ये सब कहलाएंगे क्या, नारकोटिक्स। हेरोइन है, ठीक है, एंड रिफ्यूजीज और शरणार्थी, ये कुछ मुद्दे हैं, ठीक है। फिर समझिए, एक जॉइंट स्टेटमेंट दिया गया। जॉइंट स्टेटमेंट ये है कि वो शेयर करते हैं ब्रॉड रीजनल कॉन्सेंसस को, बड़े स्तर के क्षेत्रीय सहमति को अफगानिस्तान को लेकर। ये स्टेटमेंट बिल्कुल उपयुक्त है, किस चीज़ को देखते हुए कि भारत की तरह ही जो सभी सेंट्रल एशियाई नेबर्स हैं अफगानिस्तान के, उनको चिंता है किसके बारे में, इन कुछ खतरों के बारे में। खतरा किसका है, खतरा है टेररिज्म का, रेडिकलाइजेशन का, नारकोटिक्स का, रिफ्यूजीज का। तो सब्जेक्ट वह हमने निकाल लिया, एप्ट का मतलब हमने सीख लिया और ये कॉन्सेंसस का मतलब सीख लिया। आगे बढ़ते हैं। हाउएवर, हालांकि, अनलाइक इंडिया, ये हो गया भारत के विपरीत। लाइक का मतलब कि जैसे होना, अनलाइक है तो इसका मतलब के विपरीत होना। हालांकि भारत के विपरीत most of the C A Rs maintain bilateral talks, जो अधिकांश सी ए आर्स हैं, जो सेंट्रल एशिया रिपब्लिक्स देश हैं, इनमें से अधिकांश देश जो हैं वो मेंटेन करते हैं। तो मेंटेन इसकी वर्ब है क्या, बायलेटरल टॉक्स, मतलब इनकी द्विपक्षीय बातचीत चल रही है किसके साथ में, तालिबान रेजिम, तालिबान शासन के साथ में। रेजिम का मतलब सिस्टम होता है, या गवर्नमेंट या ऑर्डर को बोलते हैं। सिस्टम को कह सकते हो, गवर्नमेंट को कह सकते हो, ऑर्डर को कह सकते हो, ठीक है। भी तालिबानी शासन है अफगानिस्तान में, उसके लिए कहा गया है। तो भारत नहीं कर रहा है बातचीत तालिबानी शासन के साथ, लेकिन बाकी के जो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं वो उनमें से अधिकांश देश बातचीत को बना रखे हैं, मतलब मेंटेन किए हुए हैं, बातचीत चल रही है इनकी। Uzbekistan and Turkmenistan have reopened mission there, इन दोनों देशों ने तो वहां पे मिशंस फिर से ओपन कर लिए हैं, अपने दूतावास वगैरह मतलब फिर से इन्होंने स्थापित कर लिए हैं। तो इसकी वर्ब देखो हैव रीओपन्ड है, आसान है ये तो। Trade between India and Central Asia has long languished. Languish का मतलब डिक्लाइन होना है, गिरावट आना। लैंग्विश का मतलब डिटीरियोरेट होना भी है, डिटीरियोरेट। तो गिरावट आना या फिर विकृत हो जाना, कमजोर पड़ जाना, वीकन भी कर सकते हो।
ये इसके मतलब है, ठीक है। तो जो व्यापार है किस किस के बीच में, भारत और सेंट्रल एशिया के बीच में, वो काफ़ी लंबे समय से नीचे आ गया है, दो बिलियन डॉलर से नीचे आ गया है व्यापार। तो ट्रेड की वर्ब है वो हैज लैंग्वेज है, ठीक है। बिलो है, ये लेवल में कम के लिए बिलो लगाते हैं, लेवल में अधिक के लिए क्या लगाएँगे, अबव लगाएँगे। With all sides keen to grow this, इनमें सभी साइड्स जो हैं, सारे के सारे पक्ष जो हैं, सारे पक्ष मतलब भारत भी हो गया, सेंट्रल एशियन जो रिपब्लिक्स हैं बाकी के देश हो गए, तो ये सभी के सभी उत्सुक हैं, कीन हैं। कीन का मतलब होता है ईगर, ये उत्सुक हैं किसके लिए, इसको बढ़ाने के लिए, किसको बढ़ाने के लिए, व्यापार बढ़ाने, दिस यहाँ पे ट्रेड के लिए आ रखा है, ठीक है। इन एडिशन, इसके अलावा India's one billion dollar line of credit, line of credit का मतलब होता है जो कर्ज, जो कर्जा मांग रहा है उसको जो धनराशि आप लोन पर दे रहे हो उसको बोलते हैं लाइन ऑफ क्रेडिट। इसके अलावा भारत का जो वित्तीय सहायता है, एक बिलियन डॉलर का जो लोन है, किसके लिए, जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं सेंट्रल एशिया में उसके लिए, और किसके लिए, एंड कनेक्टिविटी इनिशिएटिव्स, और यहाँ पे कुछ कनेक्टिविटी इनिशिएटिव्स हैं, कुछ ऐसी पहल की जा रही है जिससे कनेक्टिविटी बढ़े, जैसे कि सच एज उदाहरण के लिए आता है, जैसे कि चाबहार पोर्ट है, the international north south transport corridor है, and Turkmenistan Afghanistan Pakistan India gas pipeline है, ये कुछ सब चीजें हैं। Were all part of the dialogue, ये भी इस बातचीत का हिस्सा थे। ये इनिशिएटिव्स की वर्ब यहाँ पे वर है, और ये जो लाइन ऑफ क्रेडिट है, है ना, और ये दोनों चीजें, ये भी और ये भी, एक और दो, ये दोनों सब्जेक्ट मिलकर इसकी वर्ब ये वर है, ठीक है। कह रहा है इन एडिशन, इसके अतिरिक्त, इन एडिशन का मतलब बिसाइड्स इट, इसके अलावा इंडिया की जो एक बिलियन डॉलर की जो लोन है, जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं सेंट्रल एशिया में वो, दूसरा जो कनेक्टिविटी इनिशिएटिव्स हैं जैसे कि, अ, चाबहार पोर्ट है, नाम है ये अभी बंदरगाह का नाम है, दूसरा international north south transport corridor है, तीसरा Turkmenistan Afghanistan Pakistan India gas pipeline है, ये सभी भी इस बातचीत का हिस्सा थे, ठीक है। While the strengthening of India Central Asia ties, तो कह रहा है यद्यपि, वाइल से जब स्टार्ट करते हो तो दो क्लोज मिलते हैं, दोनों एक दूसरे से विपरीत बातें करेंगे, विरोधाभासी क्लोज को जोड़ने के लिए आता है। यद्यपि जो मजबूती है किसकी, India Central Asia ties, Bharat और सेंट्रल एशिया के संबंधों की, और दूसरी बात revival of their traditional historical and cultural links, और फिर से सक्रियता है, फिर से रिस्टोरेशन है। रिवाइवल का मतलब रिस्टोरेशन, फिर से बहाल करना किस चीजों को, उनके जो पारंपरिक ऐतिहासिक और जो सांस्कृतिक जुड़ाव है, ये दोनों चीजें आर मच नीडेड, इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। इट इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, ये भी इंपॉर्टेंट है, to recognise the geopolitical cross currents. Cross currents का मतलब है कॉन्फ्लिक्टिंग इश्यूज, कॉन्फ्लिक्टिंग इश्यूज, मतलब ऐसे मुद्दे जो कि अब परेशानी पैदा करेंगे आपके लिए, विरोधाभासी हैं। दैट कॉम्प्लिकेट सच एफर्ट्स। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये भी है कि हम जियोपॉलिटिकल क्रॉस करंट्स को भी पहचानें। जियोपॉलिटिकल मतलब भू, अ, राजनीतिक, मतलब आपकी राजनीति भौगोलिक स्थिति से प्रभावित है तो उसका जो स्टडी है उसको जियोपॉलिटिकल बोलते हैं। क्रॉस करंट्स का मतलब, अ, ये आपकी कॉन्फ्लिक्टिंग इश्यूज हैं। तो जियोपॉलिटिकल क्रॉस करंट्स का मतलब हो गया एक देश की दूसरे देश से बन नहीं रही है, उसकी भौगोलिक स्थितियों को लेकर, उसके बॉर्डर को लेकर, सीमा विवाद चीज़ें हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं ऐसे। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये क्या करते हैं, ऐसे एफर्ट्स को कॉम्प्लिकेट करते हैं, ऐसे जो प्रयास किए जा रहे हैं फिर से कनेक्शन स्थापित करने के, उनको कॉम्प्लिकेट करते हैं, जटिल बना देते हैं, ठीक है। तो यद्यपि जो स्ट्रेंथनिंग है, मजबूती है, और जो रिवाइवल है, दो चीज़ें हैं, दो सब्जेक्ट हैं, एंड से जुड़ा हुआ है, वह प्लूरल आएगी। तो यद्यपि जो मजबूती है किसकी, भारत सेंट्रल एशिया के संबंधों की, दूसरा उनके जो ट्रेडिशनल हिस्टोरिकल और कल्चरल लिंक्स हैं, किन किन के, भारत और सेंट्रल एशिया के, जो भी ट्रेडिशनल मतलब पारंपरिक एडजेक्टिव हैं सारे, जिन भी वर्ड्स के साथ में लास्ट में ए एल जुड़ रखा होता है वो सब एडजेक्टिव्स हैं, हिस्टोरिकल, ट्रेडिशनल, कल्चरल, ठीक है। लिंक्स यहाँ पे नाउन है, इस एकमात्र नाउन को मॉडिफाई करने के लिए तीन यहाँ पे एडजेक्टिव्स लगाए गए हैं, ठीक है। तो यद्यपि जो स्ट्रेंथनिंग है इंडिया सेंट्रल एशिया टाइज की और जो रिवाइवल है उनके ट्रेडिशनल, हिस्टोरिकल और कल्चरल लिंक्स का, ये दोनों ही चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मच के बाद देखो पास्ट पार्टिसिपल है। एक बात ध्यान रखने वाली ये है कि जब प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है तो वेरी का प्रयोग हम करते हैं, जब प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है तो यूज करते हैं वेरी। प्रेजेंट पार्टिसिपल का मतलब ये है कि वी जीरो के साथ I N G हो, और जब पास्ट पार्टिसिपल होता है तो मच का प्रयोग करते हैं। पास्ट पार्टिसिपल से मतलब होता है वी थ्री, तो पास्ट पार्टिसिपल हो तब लगाते हैं मच, और प्रेजेंट पार्टिसिपल हो तब लगाते हैं वेरी। तो ये सब चीज़ें क्या है, बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन देखो मैंने कहा था कि वाइल से दो क्लोज कनेक्ट करते हैं, दोनों ही एक दूसरे के विरोधाभासी होते हैं, तो एक क्लोज तो कह रहा है कि इनकी ज़रूरी है, लेकिन दूसरी बात यहाँ पे एक विपरीत पॉइंट ये भी है कि ये भी ध्यान देना योग्य ज़रूरी बात है कि भाई जियोपॉलिटिकल क्रॉस करंट्स को पहचानें, जो एक देश दूसरे से बन नहीं रही, जैसे भारत और चाइना का संकट है, है ना, भारत पाकिस्तान का संकट है, ये सब चीज़ें हैं, उनको भी हम पहचानें, जो कि ऐसे एफर्ट्स को क्या करते हैं, ऐसे एफर्ट्स को कॉम्प्लिकेट करते हैं, जटिल बना देते हैं। तो इट की वर्ब है इज, इज चूंकि यहाँ लिंकिंग वर्ब है तो लिंकिंग वर्ब अगर हो तो ऑल्सो का प्रयोग लिंकिंग वर्ब के बाद में होता है। दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, ये क्रॉस करंट्स के लिए आ रखा है, क्रॉस करंट्स की वर्ब है वो कॉम्प्लिकेट है, ठीक है। आगे देखिए, while Russia continues to wield influence, wield का मतलब यूज करना है, आपके जो अधिकार हैं, आपका जो पावर है उसको यूज करना, उसको एक्सरसाइज करना, तो एक्सरसाइज या यूज, इसको करते हैं यू, अ, विल्ड। तो यद्यपि रशिया लगातार अपना प्रभाव यूज कर रहा है, किसमें, सी ए आर गवर्नमेंट्स में, जो भी ये सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं उनकी सरकारें हैं, वहाँ पे अपने प्रभाव का यूज लगातार रशिया कर रहा है।
दूसरी तरफ चाइना का जो बेल्ट और रोड इनिशिएटिव है और 100 बिलियन डॉलर का जो ट्रेड है बाय सम एस्टिमेट, मतलब कुछ अनुमान है ऐसा, ये इन्होंने क्या कर दिया है, इसे सेंट्रल फिगर बना दिया है इस रीजन में। मतलब चाइना को इस क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण फिगर, एक महत्वपूर्ण देश बना दिया है। रशिया की वर्ब है वो कंटिन्यूज है, और ये चाइना का जो road and belt, belt and road initiative है और ये जो ट्रेड, बिलियन ट्रेड है, इसकी वर्ब है, इसकी वर्ब हैव मेड है, हैव के साथ थर्ड फॉर्म। एस्टिमेट का मतलब पूर्वानुमान होता है, ठीक है। The US has also been seeking a foothold. Foothold का मतलब होता है ग्रिप, ग्रिप पकड़ मान लो, कंट्रोल कह सकते हो, ठीक है, मतलब आपका एक आ, कह सकते हो कि भाई मजबूत पकड़। तो यूएस भी कोशिश कर रहा है, सीक का मतलब ट्राई करना है, यहाँ पे सीक का ट्राई करना। तो यूएस यहाँ पे कोशिश कर रहा है। यूएस के पहले द क्यों है? क्योंकि यूके, यूएस और यू जो आपका यूएई है, जिन देशों के नाम के साथ यूनाइटेड शब्द जोड़ रखा होता है उससे पहले द लग जाता है। तो यूएस कोशिश कर रहा है फुटहोल्ड प्राप्त करने की, मतलब अपनी ग्रिप बनाने की, किसमें, इस क्षेत्र में, विशेष करके अफगानिस्तान के बाद। तो अफगानिस्तान से तो यूएस की जो सेना है वापस आई गई, इसने पुल आउट कर लिया अपने आर्मी को। अब ये वहाँ पे इस क्षेत्र के अंदर, सेंट्रल एशियन रीजन के अंदर अपनी ग्रिप को मजबूत करना चाहता है। मीनवाइल इसी दरमियान इंडियाज लैंड कनेक्टिविटी, भारत की जो भूमिगत जुड़ाव है, कनेक्टिविटी है, कहाँ तक, सेंट्रल एशिया तक, इज हैम्पर्ड, इसमें रुकावट है, किसके द्वारा रुकावट डाली जा रही है, पाकिस्तान के द्वारा। विच यहाँ पे पाकिस्तान के लिए है, जो कि काफ़ी मजबूत संबंध बना रहा है। And transit trade agreements, transit का मतलब लेन देन होता है, इधर से उधर, उधर से इधर, मतलब आप आयात भी करेंगे निर्यात भी करेंगे, उसको ट्रांजिट बोलते हैं। और ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट्स बना रहा है किसके साथ, सी ए आर में से हर एक के साथ, जो भी पांच देश बताए हैं उनमें से हर एक के साथ। रिपीट कर रहा हूं, इसी दरमियान, ये मीनवाइल, इसी दरमियान भारत की जो लैंड कनेक्टिविटी है कहाँ तक, सेंट्रल एशिया तक, इस कनेक्टिविटी को हैम्पर किया जा रहा है। ये पैसिव वॉइस हो गया, इज हैम्पर्ड, किसके द्वारा, पाकिस्तान के द्वारा। पाकिस्तान के लिए विच रिलेटिव प्रोनाउन है, तो पाकिस्तान की वर्ब इज बिल्डिंग है। ये क्या कर रहा है, मजबूत संबंध बना रहा है पाकिस्तान, ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट्स कर रहा है सी ए आर में से हर एक देश के साथ। द ऑल्टरनेटिव रूट, दो चीजें हैं, एक ऑल्टरनेट होता है, ऑल्टरनेट का मतलब एक छोड़कर दूसरा, और एक ऑल्टरनेटिव है, इसका मतलब है वैकल्पिक। ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है वैकल्पिक, ठीक। और ये जो होता है इसका मतलब एक छोड़कर दूसरा, एक छोड़कर दूसरा।
तो जो ऑल्टरनेटिव रूट है, जो वैकल्पिक मार्ग है, वाया ईरान चाबार, मतलब किस माध्यम से जाता है, कहाँ से ये रूट गुजरता है, तो ईरान के चाबार पोर्ट से होकर हैज रिसीव्ड, इस मार्ग ने भी क्या है, रिसीव किया है सेटबैक, मतलब इसको भी झटका लगा है। सेटबैक का मतलब शॉक, तो इस चीज को भी झटका लगा है। एक वैकल्पिक, एक, एक रूट तो पाकिस्तान ने बाधित करके रखा है, दूसरा चाबार पोर्ट से होकर जाता है, ईरान का चाबार पोर्ट, वो भी, उसको भी झटका लगा है। किसके बाद? तालिबान ने टेक ओवर कर लिया है काबुल का। टेक ओवर का मतलब अधिकार कर लिया है इस पर। काबुल मतलब अफगानिस्तान की राजधानी है, तो अफगानिस्तान पर जब तालिबान का अधिकार हो गया तो चाबार पोर्ट भी भारत मतलब वहां से भी कनेक्ट नहीं हो सकता। And the development of the Indian managed Shahid Beheshti terminal, और कह रहा है जो इस चीज का डेवलपमेंट है, किसका, भारत के द्वारा मैनेज, भारत के द्वारा जो प्रबंधित है, मतलब प्रबंध भारत कर रहा है इसका, इस टर्मिनल का, there continues, अब ये डेवलपमेंट लगातार सफ़र हो रहा है, मतलब ये भी, इसको भी परेशानी झेलनी पड़ रही है, किसके कारण, threat of American sanctions, America के कुछ प्रतिबंध लगे हुए हैं इसके कारण। इस सैंक्शन का मतलब एम्बार्गो है, या फिर बैन है, या फिर प्रोस्क्रिप्शन है, ठीक है, प्रतिबंध को बोलते हैं ये सब। फिर समझ लीजिए, तो एक तो ऑल्टरनेटिव रूट, ऑल्टरनेटिव रूट की वर्ब है वो हैज रिसीव्ड है, तो वैकल्पिक मार्ग जो गुजरता है ईरान के चाबार पोर्ट से, उसको भी सेटबैक झेलना पड़ा है, ठीक है, किसके बाद, तालिबान के टेक ओवर के बाद। उसके बाद जो डेवलपमेंट है इंडियन मैनेज शहीद बेहेश्ती टर्मिनल का, वो लगातार बना हुआ है, सफ़र कर रहा है, किसके कारण, अमेरिका के प्रतिबंध है उसके धमकियों के कारण, उसके खतरे के कारण। While India has strengthened ties, तो यद्यपि भारत ने टाइज स्ट्रेंथन किए हैं, इंडिया की वर्ब हैज स्ट्रेंथन्ड है, भारत ने टाइज है, संबंध है, मजबूत किए हैं with other parts of Asia, Asia के अन्य हिस्सों के साथ। It must now redouble its efforts, अब भारत को क्या करना चाहिए, अपने एफर्ट्स को दुगुना कर देना चाहिए टुवर्ड्स सेंट्रल एशिया, किसकी तरफ प्रयास, मतलब किस डायरेक्शन में करें, सेंट्रल एशिया को लेकर। If it is to counter the great game rivalries, यदि इसको काउंटर करना है, काउंटर का मतलब अपोज करना, कोई आपके ऊपर प्रहार करे तो आप भी उस पर प्रहार करो, वो काउंटर कहलाता है। यदि आप यहाँ पे जो बड़ा गेम चल रहा है, राइवलरीज, दुश्मनी का खेल चल रहा है, प्लेइंग आउट का मतलब खेला जा रहा है इस क्षेत्र में, तो इसको काउंटर करना चाहता है अगर भारत, तो ऐसा करना पड़ेगा। And reclaim its shared history with countries, और भारत को फिर से दावा ठोकना पड़ेगा कि भारत का एक साझा इतिहास रहा है, इन देशों के साथ संबंध रहा है पास्ट में। दैट, अब ये कंट्रीज कौन से, वो countries that are important market, जो कि एक महत्वपूर्ण बाजार है, अ सोर्स फॉर एनर्जी, ऊर्जा यहाँ से मतलब ऊर्जा मतलब पेट्रोल डीजल ये सब ऊर्जा के जो स्रोत हैं इनका सोर्स है। एंड ऑल्सो ए बुलवाक, और ये एक डिफेंस मैकेनिज्म भी है, एक प्रोटेक्शन का काम भी करेगा against the threats of extremism radicalisation, जो अतिवाद के खतरे हैं उनके खिलाफ। ये दोनों चीज़ें एक ही होती हैं वैसे, रेडिकलाइजेशन और एक्सट्रीमिज्म, ठीक है। फिर समझिए, It must now redouble, मतलब यद्यपि भारत ने संबंध मजबूत किए हैं एशिया के अन्य हिस्सों के साथ, फिर भी यहाँ पे भारत को अब रीडबल करना पड़ेगा अपने प्रयासों को। इंडिया की व, इट की वर्ब जो है मस्ट रीडबल है, नाउ एडवर्ब ऑफ टाइम है, इट्स यहाँ पे पॉजिटिव एडजेक्टिव इट को देखकर है, एफर्ट्स नाउन है। किसको लेकर प्रयास डबल करने पड़ेंगे? सेंट्रल एशिया को लेकर। क्यों? यदि भारत यहाँ पे काउंटर करना चाहता हो किस चीज़ को? ग्रेट गेम राइवलरीज को, जो बड़ा खेल चल रहा है, दुश्मनी का खेल चल रहा है। राइवलरी का मतलब ओपोनेंट को बोलते हैं, राइवलरी का मतलब यहाँ पे हॉस्टिलिटी मान लो कि दुश्मनी जो चल रही है, दुश्मनी का जो खेल चल रहा है, जो खेला जा रहा है इस क्षेत्र में, यदि इसको काउंटर करना चाहता है भारत, तो भारत को इन देशों के साथ संबंध बढ़ाने पड़ेंगे। और अपनी जो शेयर्ड हिस्ट्री है इन देशों के साथ, वो देश जो कि एक इंपॉर्टेंट मार्केट है, एनर्जी का सोर्स है, एक बुलवाक भी है, किसके खिलाफ? मतलब अगर यहाँ पे अतिवाद के खतरे हैं, आतंकवाद का खतरा है, तो ये अगर यहाँ पे संबंध स्थापित हो जाएं भारत के, तो ये भारत काफ़ी हद तक बच सकता है इन चीज़ों से। तो इसके लिए भारत को इन देशों के साथ संबंध स्थापित करने के लिए, मजबूत करने के लिए, अपने जो शेयर्ड हिस्ट्री रही है, इतिहास में अच्छे संबंध जो रहे हैं, उसको रिक्लेम करने की ज़रूरत है। तो ये था आज के इस एडिटोरियल में। मुलाकात होगी अब कल एक नए सेशन के साथ। रात का जो सेशन 9:15 का वोकेबलरी का, वो लेना ना भूलें। वहाँ पर आप नए नए वर्ड सीखते हैं, एक अलग अंदाज में सीखते हैं, तो वो सेशन भी देखें, ये सेशन भी कंटिन्यू देखें, इंग्लिश धीरे धीरे आपकी इंप्रूव होने लग जाएगी। चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स अ लॉट।